कहीं बार हमारे PC में कुछ इशू आ जाता है जिसकी वज़े से पूरी स्क्रीन ब्लैक हो जाती है और फिर हमें इसे ठीक करने के लिए PC को रिस्टार्ट करना पड़ता है तो mostly ये इशू हमारे ग्राफिक्स ड्राइवर की वज़े से आता है इसके लिए जैसी आपकी स्क्रीन स्टक हो अपने कीबोर्ड पे Windows की के साथ Ctrl Shift B प्रेस करें इससे बिना PC रिस्टार्ट करें आपका ग्राफिक्स ड्राइवर रिसेट हो जाएगा और आप अपना काम वहीं से कंटिन्यू कर पाएंगे तो ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर करें और ऐसी और टिप्स और ट्रिक्स देखने के लिए मुझे फॉलो जरूर करें